और बहुत से साथियों ने कहा कि हमारे बहुत सारे संगठन बने हुए हैं, तो ये तो हमें विरासत में मिला हुआ है। हम जिन कमियों से गुजर रहे हैं उन कमियों में रहते हुए हम क्या सुधार सकते हैं, कैसे सुधार सकते हैं, इस पे हमारा जोर होना चाहिए। बाकी हम ये कहते रहे भाई आपस में संगठन नहीं है, कहते रहे संगठन नहीं है, लेकिन इस संगठन में जो विरासत में हमको मिला हुआ है उसको हम कैसे सुधार सकते हैं। तो उनमें सबसे पहली बात तो यह है, हमारे संघ जो सत्य शोधक संघ जो बना हुआ है, हमारे जो एग्जिस्टिंग संगठन है उनमें क्या कमी है, जो प्रबुद्ध साथी संगठन के संघ के जो मेंबर बनेंगे उनकी ये जिम्मेदारी होती है कि हमारे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग संगठन है उनमें क्या कमी है, क्योंकि जब तक आपको कमी नहीं होगा आप जो है अपने किसी भी संगठन में सुधार नहीं कर सकते। दूसरा यह है कि जो आपका उद्देश्य है वो सोशली और legally it should be acceptable to all, including हमारी गवर्नमेंट, हमारा सोसाइटी, एवरीवेयर। तभी आप अपने उद्देश्य में कामयाब हो सकते हैं। <clears throat> दूसरा यह है कि अभी मैं काफ़ी लोगों से मैंने भी काफ़ी करीब करीब मैं 3:30 बजे मैं आ गया था, और कुछ लोग जैसे भी कुछ थोड़ा विरोधाभास बोलने की, कंट्रोवर्सी कुछ बोलने की कोशिश की, लोग एकदम खड़े हो जाते हैं, रिएक्टिव। एक्चुअली जब तक आप सामने वाले को नहीं सुनोगे ना, तब तक आप पॉजिटिव विचार अपने दिमाग में एनालिसिस नहीं कर पाओगे। तो हमारे अंदर तो जो भी आप मेंबर बने या कोई भी लीडर बने, उसके अंदर एक खास क्वालिटी होनी चाहिए, उसके अंदर पेशेंस होना चाहिए। अगर आपके अंतर धैर्य नहीं है, पेशेंस नहीं है, तो आप अपने अंदर जो है एक विचार है वो आप कभी पॉजिटिवली डेवलप नहीं कर सकते। तो मेरा <clears throat> सभी साथियों से, प्रबुद्ध साथियों से विनम्र निवेदन है कि अपने अंदर थोड़ा पेशेंस डेवलप करें। गलती <clears throat> अब किसी ने बोला था कि बहन जी ने वो SC ST को कमज़ोर किया था। एक्चुअली कमज़ोर नहीं किया था, बहन जी को लोग जो बदनाम करना चाहते थे और केस की जो है ना, उन्होंने भरमार लगा दी थी, लोगों को पैसे दे दे के उल्टे सीधे केस बनाकर। तो बहन जी ने उसको कमज़ोर कभी नहीं किया, लेकिन जो रिपोर्टिंग हो रही थी उनको ये बोला गया भी पहले इसकी जांच कर लीजिए अच्छी तरीके से और उसके बाद आप आगे कीजिए। संगठन को, पार्टी को बदनाम करने का लोगों का उद्देश्य था। अब पूरी लोग तो सोचते नहीं है, बस बहन जी ने उसको कमज़ोर कर दिया, बहन जी ने उसको ये कर दिया। दूसरी बात <clears throat> तो लेकिन यह है कि वो एक पॉलिटिकल इशू नहीं बनना चाहिए कभी भी।
एक क्वेश्चन था प्लीज।
एक मिनट, नहीं नहीं,
प्लीज, मतलब कोई भी कमी है हमारे लोगों को एटलीस्ट पॉलिटिकल इशू नहीं बनाना चाहिए, उसको प्रॉपर आदमी उस विचारधारा को वहाँ तक पहुँचाना चाहिए।
आप बाद में बोलिए।
उसके लिए हमारे सत्य शोधक संघ हैं, उनको इस तरह की फीडबैक एक प्रोसेस क्रिएट करना चाहिए जिससे उसका पॉलिटिकल इशू ना बने। उसकी बात यह है कि लिंकिंग प्रोसेस, आपको जो ऑलरेडी संगठन है उनके साथ हम कैसे अपना तालमेल बनाएं जिससे जो आप अपनी विचारधारा को डेवलप करना चाह रहे हो अपने साथियों, जो भी प्रबुद्ध साथी उसमें है, वो ऑलरेडी संगठन जो है उनके कार्यकर्ता जो है उनके साथ हम कैसे लिंकअप करें जिससे हम एक होकर एक कालांतर में अपने फिलोसफी डेवलप कर सकें और सभी को साथ लेकर हम एक किसी संगठन के साथ चल सकें, एक लीडरशिप, एक अच्छी लीडरशिप बन सके। उसके बाद <clears throat> feedback process जो अभी मैं पहले कह रहा था, किसी भी संगठन के जिंदा रहने के लिए किसी भी हम हमारे वर्कर्स, हमारे लीडर्स कहाँ गलती कर रहे हैं, क्या अच्छा काम कर रहे हैं, उसकी फीडबैक, उसके मैकेनिज्म हमारे सत्य शोधक संघ को क्रिएट करनी चाहिए, जिससे लोग जो है अननेसेसरी कोई भी कंट्रोवर्सी है उसका एडवांटेज ना ले सके। ये मेरे और दूसरा ये था, जितने भी संगठन है वो हम जो है उसका फ़ायदा उठाने के लिए हमें उनकी एक लिस्ट बनानी चाहिए, उनका क्या उद्देश्य है। अभी इन्होंने ये फीडबैक फॉर्म इंडिविजुअल के भरवाए हैं, वैसे ऑर्गेनाइजेशंस की भी हैं, उसमें विचार भी हैं लोगों के। तो इस तरीके से सारे संगठन हमें आइडेंटिफाई करके उनके उद्देश्य आइडेंटिफाई करके फिर हम कैसे उनके साथ तालमेल बना के आगे बढ़ेंगे, तो उसको भी आपको आइडेंटिफाई करके रखना चाहिए। इन्हीं चंद शब्दों के साथ मेरी बात आपने सुनी।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।